मैं कौशल, आज मैं REFRIGERATION_AND_AIR_CONDTIONING के वन लाइनर क्वेश्चन को आपके सामने लेकर आया हूँ। आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे आपके दोस्तों को भी इसका लाभ मिल सके, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए जिससे आपको आने वाले वीडियो को नोटिफिकेशन मिलती रहे। इसमें पहला क्वेश्चन है, in a domestic vapour compression refrigerator the refrigerant commonly used. घरेलू वाष्प संपीड़न रेफ्रिजरेटर में आमतौर पर इस्तेमाल किया जाने वाला रेफ्रिजरेंट है आर बारह। During the heating and dehumidification process dry bulb temperature of air. देखिए इसका में ग्राफ हमारा कैसे बनता है। देखिए हमारा ये होता है साइकोमेट्रिक चार्ट होता है। साइकोमेट्रिक चार्ट में हमारा यहाँ पे होता है ड्राई बल्ब टेम्परेचर, यहाँ पे होता है हमारा ह्यूमिडिटी रेशियो डब्लू। यहाँ पे हमारा देखिए पॉइंट ए से बी की तरफ अगर आ रहा है हमारा पॉइंट ए से बी की तरफ, तो इसको हम कहते हैं हीटिंग एंड डीह्यूमिडिफिकेशन प्रोसेस। तो यहाँ पे देखिए यहाँ पे ड्राई बल्ब टेम्परेचर हमारा यहाँ से इस साइड हमारा बढ़ रहा है, तो ये क्या होगा हमारा करेक्ट करेक्ट जवाब बढ़ जाता है। क्वेश्चन नंबर तीन, the value of C O P in vapour compression cycle. Value of C O P in vapour compression cycle क्या होता है? हमेशा वन से अधिक ही होगा, हमेशा वन से अधिक आता है इसका वैल्यू, हमेशा वन से अधिक आएगा। Question number four, question number four, the coefficient of performance of refrigerator, coefficient of performance of refrigerator working as heat pump. यहाँ पे देखिए यहाँ पे सी ओ पी ऑफ पंप पूछा है, अगर वो रेफ्रिजरेटर से कितना आपस में इनका संबंध पूछा है, तो देखिए यहाँ पे रेफ्रिजरेटर के सी ओ पी से सी ओ पी ऑफ पंप का हमेशा वन अधिक होता है। अगर हमारा रेफ्रिजरेटर का सी ओ पी कितना दिया है, थ्री दिया है, तो पंप का हमारा कितना हो जाएगा, हीट पंप का, हीट पंप का सी ओ पी कितना हो जाएगा, फोर हो जाएगा। हीट पंप का हमेशा वन अधिक होता है। क्वेश्चन नंबर फाइव देखिए, during a refrigeration cycle heat is rejected by refrigerant in a. Refrigeration चक्र के दौरान रेफ्रिजरेंट द्वारा उष्मा कहाँ रिजेक्ट होता है? इसको देखिए हम डायग्राम से समझते हैं। डायग्राम में हमारा क्या होता है, पीएच डायग्राम हमारा ऐसा होता है, पीएच डायग्राम। इसमें हमारा एक ग्राफ बनता है हमारा ऐसे, तो हमारा ये वन से टू कंप्रेसर होता है, टू से थ्री हमारा क्या होता है, कंडेंसर होता है, थ्री से फोर एक्सपेंशन वाल्व होता है, एक्सपेंशन वाल्व, और टू से थ्री क्या होता है, कंडेंसर, और फोर से वन क्या होता है हमारा, फोर से वन होता है हमारा इवेपोरेटर। यहाँ पे क्या होता है, इवेपोरेटर लगा होता है यहाँ पे।
तो इवेपोरेटर देखिए यहाँ पे, तो हमारा हीट रिजेक्ट कहाँ पे होता है? कंडेंसर में होता है। हीट रिजेक्ट कहाँ होता है? कंडेंसर में होता है। और हीट कहाँ से एंटर करता है? रेफ्रिजरेंट में इवेपोरेटर से होता है। हीट की एंट्री कहाँ से होती है? इवेपोरेटर से होती है। और रिजेक्शन कहाँ होता है? कंडेंसर से। तो इसका सही जवाब है कंडेंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है one ton of refrigeration is. देखिए यहाँ पे वन टन ऑफ रेफ्रिजरेशन की डिफिनेशन क्या होती है, तो देखिएगा जो एक टन पानी को जीरो डिग्री सेल्सियस पर 24 घंटे में जीरो डिग्री सेल्सियस पर ही बर्फ़ में जमने देता है उसको क्या बोलते हैं? वन टन ऑफ रेफ्रिजरेशन कहा जाता है। तो और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन है in vapour compression system the condition of refrigerant is dry saturated vapour. हमारा कंडीशन सैचुरेटेड रेफ्रिजरेंट का ड्राई सैचुरेटेड वेपर कब होता है? तो इसमें हमारे यहाँ पे ना देखने, देखेंगे ग्राफ से, हमारे यहाँ पे पीएच डायग्राम होता है। पीएच डायग्राम में क्या होता है कि यहाँ देखिए यहाँ पे वन से टू कंप्रेसर होता है हमारा, वन से टू हमारा क्या होता है? कंप्रेसर होता है, टू से थ्री कंडेंसर होता है, ये होता है हमारा कंप्रेसर। तो देखिएगा थ्री से फोर सभी बताया मैंने, एक्सपेंशन वाल्व होता है, फोर से वन इवेपोरेटर होता है। तो देखिएगा यहाँ पे ये हमारा जो इस लाइन पे पड़ रहा है वन, वन कहाँ पड़ रहा है हमारा? ड्राई सैचुरेटेड वेपर रीजन पड़ रहा है ये हमारा वन पॉइंट। तो वन पॉइंट को क्या बोलेंगे? ड्राई सैचुरेटेड वेपर बोलेगा। तो देखिए वन पॉइंट क्या हो रहा है, कंप्रेसर में एंटर कर रहा है यहाँ पे। जब हमारा कंप्रेसर में यहाँ से एंट्री हो रही है तो यहाँ पे हमारा क्या है, ड्राई सैचुरेटेड वेपर है हमारा। तो देखिए इसका सही जवाब है before entering the compressor, compressor में प्रवेश करने से पहले। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, one T R is equal to, one T R का मान कितना होता है? वन टी आर का मान कितना होता है? One T R three point five kilo watt. Next question है द साइकिल यूजेस रेफ्रिजरेंट, कौन सा साइकिल है जो एयर को यूज करता है? वह चक्र जो हवा को रेफ्रिजरेंट के रूप में उपयोग करता है कहलाता है बेल कॉलेमन। इसका सही जवाब है बेल कॉलेमन। नेक्स्ट क्वेश्चन है नंबर टेन है during the humidification process relative humidity, आर्द्रीकरण प्रक्रिया के दौरान हमारा सापेक्षिक आर्द्रता क्या होता है? बढ़ जाता है। इसका सही जवाब है बढ़ जाता है। कैसे बढ़ जाता है देखिएगा ग्राफ से। हमारे यहाँ पे साइकोमेट्रिक चार्ट ऐसे कुछ बनता है हमारे यहाँ पे, रिलेटिव ह्यूमिडिटी हमारा नीचे से देखिए ऐसे ग्राफ बनता है। ये, ये हमारा क्या है, आर एच हो गया, ये हमारा हो गया रिलेटिव ह्यूमिडिटी का कर्व है। तो देखिएगा हमारे यहाँ पे ह्यूमिडिफिकेशन प्रोसेस क्या होता है, वन से टू ऊपर आता है, यहाँ पे वन से टू ऊपर आता है। रिलेटिव ह्यूमिडिटी भी क्या होता है, नीचे से ऊपर जाती है बढ़ जाती है, नीचे से ऊपर जाती है तो बढ़ जाती है। तो देखिएगा अगर हमारा वन से टू जा रहा है तो आर एच का मान भी देखिएगा इस, इस पॉइंट पे हमारा क्या होगा, ज़्यादा होगा नीचे के अपेक्षा, तो हमारा क्या होता है, इंक्रीज हो जाती है। Question number eleven, question number eleven क्या है, relative C O P of machine is, relative C O P of machine is, C O P का फार्मूला क्या होता है, actual C O P divide by theoretical C O P, actual C O P upon theoretical C O P. Next question है specific humidity is given by, देखिएगा एयर में हमारा क्या होता है, एयर में हमारा वाटर का कंटेंट भी होता है और उसमें ड्राई एयर भी होता है। तो इसमें क्या होता है, ये हमारा क्या होता है, रेशियो होता है, उसमें कितना हमारा वेपर है और एयर कितना है, हमारा ड्राई एयर कितना है, इसको क्या बोलते हैं, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी कहते हैं। तो जलवाष्प का द्रव्यमान डिवाइड बाई शुष्क वायु का द्रव्यमान। क्वेश्चन नंबर थर्टीन में क्या है, coefficient of performance is, COP की वैल्यू क्या होती है, refrigeration effect divide by work done by compressor. Next question क्या है, a vapour absorption refrigerator uses which refrigerant. वाष्प अवशोषण, वाष्प अवशोषण, अवशोषण रेफ्रिजरेटर किस रेफ्रिजरेंट का यूज करता है। इसमें सही जवाब क्या है, एक्वा अमोनिया। एक्वा अमोनिया क्या होता है, वाटर प्लस अमोनिया होता है, water plus ammonia, water plus ammonia. Next question क्या है इसमें, the wet bulb temperature and dry bulb temperature at hundred percent relative humidity. देखिएगा जब भी आपसे क्वेश्चन पूछेगा saturated condition, saturated, saturated air अगर है हमारा, या तो हंड्रेड परसेंट रिलेटिव ह्यूमिडिटी है, तो उस केस में हमारा क्या होता है, dry bulb temperature, dry bulb temperature और वेट बल्ब टेम्परेचर हमारा बराबर होता है, वेट बल्ब टेम्परेचर हमारा क्या होता है, बराबर होता है। क्वेश्चन नंबर इसका सही जवाब इक्वल होता है। क्वेश्चन नंबर हमारा हो गया sixteen. Question number sixteen, the curve line on psychrometric chart indicate, psychrometric chart में कर्व लाइन कौन इंडिकेट करता है। तो इसमें देखिए मैं ग्राफ में भी ऊपर बताया हूँ, मैंने आपको ऊपर मैंने बताया था आपको कि देखिए आर एच का मैंने ग्राफ दिखाया था कि आर एच का ग्राफ कुछ ऐसा होता है, ऐसा। ये क्या होता है हमारा आर एच, आर एच इसको हम फाइव से डिनोट करते हैं। तो फाइव हमारा क्या होता है, कर्व लाइन शो करता है। तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी हमारा क्या शो करेगा, कर्व लाइन शो करेगा।
Question number 17, in case of dry saturated steam the value of dryness fraction is. देखिएगा यहाँ पे हमारा जो स्टीम होता है, स्टीम में कुछ वाटर का पार्ट आ जाता है, कुछ वाटर का पार्ट आ जाता है। तो हमारा देखिए इसका ड्राइनेस फ्रैक्शन का फार्मूला क्या बनेगा हमारे, देखिए यहाँ पे steam, mass of steam plus mass of steam plus mass of water, mass of water. लेकिन यहाँ पे देखिएगा ड्राई सैचुरेटेड कंडीशन में क्या होता है हमारा, ड्राई सैचुरेटेड कंडीशन में क्या होता है, मास ऑफ वाटर हमारा उसमें से वाटर की मात्रा कम हो जाती है, यानी जीरो हो जाती है। जब ये जीरो हो जाएगा तो इसका वैल्यू अगर जीरो हो गया तो क्या हो गया हमारा, एम एस एम एस कट जाएगा ऊपर से नीचे, तो एस की वैल्यू कितनी आएगी, 1 आएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, difference between temperature of super heated steam and saturated steam is called. अतितापी भाप और संतृप्त भाप के तापमान के बीच के अंतर को कहा जाता है। देखिए हमारा अगर सैचुरेटेड स्टीम है उसको और हीट कर देंगे हम तो हमारा क्या कंडीशन आ जाएगा, सुपर हीटेड स्टीम की आ जाएगी। तो उस दोनों टेम्परेचर डिफरेंस को क्या कहते हैं, डिग्री ऑफ सुपर हीट बोलते हैं, उसको हम कहेंगे degree of super heat. Next question है हमारा, Bell Coleman cycle use for air refrigeration cycle is. Bell Coleman cycle है कौन सा एयर रेफ्रिजरेशन सिस्टम में कौन सा साइकिल यूज करता है, वायु प्रशीतन प्रणाली के लिए प्रयुक्त बेल कोलेमन चक्र है कौन सा चक्र होता है, उसका नाम है हमारा रिवर्स ब्राइटन साइकिल या Joule cycle, reverse Brayton cycle या reverse Joule cycle. Question number 20, question number 20 में है 1 ton of refrigeration is equal to, अभी मैंने ऊपर क्वेश्चन पूछा था इस पर, 1 टी आर एक्स कितना होता है हमारा, three point, three point one five kilo watt में होता है। इसको अगर हम किलो जूल पर मिनट में चेंज करेंगे तो कितना आएगा हमारा, 210 किलो जूल पर मिनट। तो ये दोनों वैल्यू आपको याद होना चाहिए, ऑप्शन में दोनों में से कोई एक आ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 21, 21 में क्या है इसमें, the throttling operation in refrigeration cycle is carried out in. प्रशीतन चक्र में थ्रोटलिंग ऑपरेशन किसमें होता है, तो इसको डायग्राम से समझते हैं। डायग्राम हमारा क्या है, देखिए यहाँ पे पी एस डायग्राम देखिए हमारा क्या बनेगा, देखिए पी एच डायग्राम हमारा ऐसा बनता है। तो देखिए 1 से 2 हमारा कंप्रेसर हो गया, 1 से 2 कंप्रेसर हो गया, टू से थ्री हमारा कंडेंसर हो गया। थ्री से फोर क्या होता है हमारा एक्सपेंशन वाल्व होता है। थ्री से फोर क्या होता है एक्सपेंशन वाल्व। तो देखिए इसमें थ्रॉटलिंग ऑपरेशन कहाँ पे होता है, एक्सपेंशन वाल्व में होता है, थ्री से फोर में। तो इसका सही आंसर है expansion valve. Question number twenty two में क्या है, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू में thermostatic expansion valve operate by responding to. Thermostatic expansion valve हमारा है वो किसके रिस्पॉन्स से चलता है? इसका सही आंसर है डिग्री ऑफ सुपर हीट। हमारा जितना भी वेपर उसमें रहेगा, जितना सुपर हीट होगा उतना हमारा थर्मोस्टैटिक एक्सपेंशन वाल्व काम करेगा, उस रिस्पॉन्स देगा। Heating of air without change in specific humidity is called. देखिए यहाँ पे साइकोमेट्रिक चार्ट में यहाँ पे देखते हैं इसको। अगर हमारा प्रोसेस वन से टू ऐसा आ रहा है, हमारा वन से टू, वन से टू प्रोसेस कौन सा है, सेंसिबल हीटिंग का होता है, सेंसिबल हीटिंग का। वन से टू में अगर हमारा प्रोसेस आता है तो सेंसिबल हीटिंग, और वही रिवर्स अगर हमारा आता है टू से वन अगर आएगा, या थ्री से फोर कर लेते हैं इसको, थ्री से फोर आएगा तो हमारा तो क्या हो जाएगा, सेंसिबल कूलिंग हो जाएगा। तो वन से टू जा रहा तो सेंसिबल हीटिंग हो गया हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है इसमें entropy in compression process of V C R, V C R S system, vapour compression refrigeration system में इंट्रॉपी हमारा क्या होता है कंप्रेशन प्रोसेस में। देखिएगा इसका डायग्राम बनाते हैं। देखिए हमारा पी एच डायग्राम हमारा ऐसा होता है, इसमें हमारा वन से टू पे आते हैं, वन से टू पे आते हैं तो हमारे यहाँ पे क्या होता है, वन पे जो इंट्रॉपी होता है टू पे इंट्रॉपी बराबर होता है। सिमिलर केस यहाँ पे होता है थ्री से फोर में, थ्री से फोर में क्या होता है हमारा यहाँ पे एंथैल्पी बराबर होता है, तीन पे जो एंथैल्पी होता है हमारा चार पे एंथैल्पी के बराबर होता है। तो इसमें क्या पूछा है यहाँ पे, कंप्रेशन पूछा है। वन से टू हमारा क्या होता है कंप्रेशन में क्या होता है इंट्रोपी, इंट्रोपी हमारी क्या होती है इक्वल होती है, रिमेंस कांस्टेंट होती है। हमारी इंट्रोपी क्या होती है नियत होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, the specific humidity during humidification process, आर्द्रीकरण प्रक्रिया के दौरान विशिष्ट आर्द्रता। देखिए सही जवाब है इसका, बढ़ जाती है।
डायग्राम से देखते हैं इसको, साइकोमेट्रिक चार्ट बनाते हैं हम यहाँ पे। इसमें पूछा क्या इसने, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी यहाँ पूछा है यहाँ पे। तो स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी कहाँ पे आता है, यहाँ पे आता है डायग्राम में। और यहाँ पे देखिएगा ह्यूमिडिफिकेशन प्रोसेस क्या होता है, नीचे से ऊपर आता है इसमें वन से टू, वन से टू। तो देखिएगा यहाँ पे अगर नीचे से ऊपर जा रहा है तो ये हमारा ये डब्लू का मान बढ़ेगा, यहाँ से डब्लू का मान बढ़ेगा। तो यहाँ पे देखिए सही जवाब है इंक्रीजेस स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी। हमारे और भी वीडियो देखने के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको आगे आने वाले वीडियो आसानी से देख सकें आप।